देखिए, कोरोना काल जो चल रहा है इसमें गर्भवती महिला को जो सामान्य हम लोग जितने भी प्रिकॉशंस ले रहे हैं वो उनके लिए और भी जरूरी हो जाता है, क्योंकि हमारे पास दो मरीज हो जाते हैं, एक तो महिला और दूसरा उसका बच्चा। इसलिए दोनों के लिए ही हम लोगों के लिए एक बड़ा चैलेंज हो गया है कि दोनों को बचा के चलना है। और जितनी सावधानियां जो आमतौर पे बताई जाती हैं, जैसे मास्क का पहनना, सैनिटाइज करना, दूरी बनाना और उनको अलग सेग्रीगेट करके रखना वैसे पेशेंट्स को, कि अपनी वो दूरी बना के रखे बाकी लोगों से, क्योंकि अपने साथ साथ वो अपने होने वाले बच्चे को भी खतरे में डाल रही हैं। और जहां तक बच्चों में ट्रांसमिशन का बात है, जो न्यू बॉर्न बेबीज है, तो ये तो अब प्रूव हो चुका है कि एक दो केसेस ऐसे मिले हैं जिसमें मरीज को कोरोना पॉजिटिव नहीं भी है तो भी वर्टिकल ट्रांसमिशन द्वारा, ये एक ट्रांसमिशन होता है जिसमें प्लेसेंटा से, कॉर्ड से जो बच्चे को ब्लड सप्लाई जाता है उसके द्वारा बच्चा संक्रमित हो जा रहा है। तो ये एक दो केसेस ऐसे अभी आए हैं, न्यूज़पेपर में भी हम लोगों ने देखा है कि पुणे में एक केस हुआ है, तो उससे पाया गया है कि वर्टिकल ट्रांसमिशन भी हो रहा है कि पेशेंट अगर इन्फेक्टेड नहीं भी है या एसिम्टोमेटिक है तो भी बच्चा भी इन्फेक्टेड हो रहा है। और अगर माँ इन्फेक्टेड हो गई है तो एक बड़ा चैलेंज हो जाता है बच्चे के लिए कि ये इतना तेजी से इसका ट्रांसमिशन होता है कि बच्चे में काफी होने की संभावना काफी ज्यादा बढ़ जाती है। वैसे भी बच्चे की इम्यूनिटी बहुत कम होती है, लंग्स भी उतने इमेच्योर होते हैं, और अभी तो ये प्रूव हो ही गया है कि लंग्स को ये बुरी तरह से अफेक्ट कर रहा है। और हमारे फिजिशियंस तो इस पर लगे हुए ही हैं, इतने सारे डॉक्टर्स, इतने सारे रिसर्च वर्क्स चल रहे हैं, लंग्स इतने बुरी तरह से डैमेज हो जा रहे हैं, इतना ज्यादा रिएक्शंस हो जा रहा है कि बड़ा मुश्किल हो जा रहा है इसको सस्टेन करना, बचाना। और बच्चा जो न्यू बॉर्न बेबी है या प्रीमेच्योर बच्चा भी पैदा लेता है, उसमें लंग्स तो ऐसे ही प्रीमेच्योर रहते हैं, तो उसमें बचाना बड़ा मुश्किल होता है। इन्फेक्शन तो इतना फैल जाता है, लंग्स भी डैमेज हो जाते हैं। और उसके बाद अगर बच्चा मान लीजिए अगर हेल्दी है, पूरे समय का है, एक बड़ा चैलेंज हो जाता है ब्रेस्ट फीडिंग। ब्रेस्ट फीडिंग के लिए क्या किया जाए, तो ये अपना इंडिविजुअलाइजेशन है। बच्चे को हम लोग मास्क तो पहना नहीं सकते हैं, न्यूबॉर्न बेबी के लिए और डिफिकल्ट हो जाता है, हमारे लिए इतना कष्टकारी है। तो न्यूबॉर्न बेबीज में अगर मास्क डाल लें तो उनकी ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो सकती है, बहुत तरह की प्रॉब्लम हो सकती है। तो बेटर ये होगा कि उसको सेग्रीगेट ही कर दें और आर्टिफिशियल फीडिंग पर भी स्विच ऑफ किया जा सकता है वैसे कंडीशन में, जब मदर का कोरोना पॉजिटिव आ रहा है, अगर एसिम्टोमेटिक हो गई है, नेगेटिव अगर स्वैब आ गया है, उनका RT-PCR अगर नेगेटिव आ गया है तो फीडिंग कराया जा सकता है वैसे कंडीशन में। लेकिन अगर मदर एक्टिव है, पॉजिटिव है और प्लस सिम्टोमेटिक है, तो बच्चों को तो सेग्रीगेट उससे करना पड़ेगा, आइसोलेट करना ही पड़ेगा।
ये बहुत ज़रूरी है। और जो जनरल प्रिकॉशंस है, क्योंकि पेशेंट एक डिलीवरी के बाद बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन के लिए प्रोन होती है, बहुत ज़्यादा वल्नरेबल होती है, क्योंकि उसके टिश्यूज़ वगैरह उस तरह से बॉडी एडजस्ट करता है, पूरा बॉडी का फिजियोलॉजी उस अकॉर्डिंग एडजस्ट करता है। सो उसमें बहुत प्रिकॉशंस लेने की ज़रूरत है कि उसके आसपास जो भी आए तो वो काफ़ी प्रिकॉशंस लेके पास में रहे। जहाँ डिलीवरी हो रही है, जहाँ पर वो दिखा रहे हैं, वहाँ पे काफ़ी प्रिकॉशंस लिया हुआ है, क्योंकि हम लोग के लिए सबसे ज़्यादा चीज़ है important precautions, that is important. Treatment aspect में बहुत कम, काफ़ी कम है, क्योंकि सिर्फ सपोर्टिव ट्रीटमेंट में ही हम लोग डिपेंड कर रहे हैं। तो इसको ध्यान में रखते हुए जितना प्रिकॉशंस लें हमारे लिए उतना ही अच्छा है। ये हमारे लिए मैसेज है कि प्लीज सारे लोग पूरे प्रिकॉशंस में रहें और इस बात का ध्यान रखें, जो हमारे मास्क नहीं पहन रहे हैं या सैनिटाइज नहीं कर रहे हैं, they should be very very alert, क्योंकि हमारे पास और कोई विकल्प ही नहीं बच रहा है। इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि इस बात का ध्यान रखा जाए। और I am very thankful to Silk TV कि उन्होंने मुझे ये मौका दिया, ये प्लेटफॉर्म दिया कि मैं अपना मैसेज अपने आम पेशेंट्स तक ये पहुंचा सकूं। Thank you so much.